नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी को एक ऐसे रहस्यमयी और बलशाली पक्षी के बारे में बताऊंगा जिसका नाम है अलल और इसे अनल के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों, यह पक्षी बहुत ही खतरनाक और बहुत ही खूंखार पक्षी था। दोस्तों, यह पक्षी इतना ताकतवर था कि अपने पंजों पर, जी हाँ दोस्तों, अपने पंजों पर ये पांच हाथियों को दबा करके उड़ सकता था, इतना शक्तिशाली था। दोस्तों, लगभग यह धरती पर हजार से लाखों साल पहले था। और तो और दोस्तों, इसके प्रमाण कई पुराणों में, कई ग्रंथों में मिलते हैं। और तो और दोस्तों, इस पक्षी को बहुत ही अनोखा पक्षी माना जाता है। द्वापर युग हो या फिर त्रेता युग हो, इस युग में यह पक्षी था। लेकिन दोस्तों, समय बीतने के साथ साथ कलयुग के आगमन के साथ जब कलयुग आया तब इस पक्षी का हरास चालू हो गया। दोस्तों, आपने देखा होगा जब समय बदलता है और जब किसी जीव को उसके अनुकूल वातावरण नहीं मिलता है या प्रकृति के साथ बहुत ज़्यादा खिलवाड़ कर दिया जाता है, तब दोस्तों इस तरह के दिव्य रहस्यमय पक्षी पूरी तरह से लुप्त हो जाते हैं या नष्ट हो जाते हैं। दोस्तों, यह हमारे लिए बड़े दुर्भाग्य की बात है कि हमने ऐसे दुर्लभ और रहस्यमयी अनल पक्षी को खो दिया। यह पक्षी इतना अद्भुत था दोस्तों कि मैं आपसे क्या बताऊं। इसके चार पैर होते थे। इस चमत्कारी रहस्यमयी अनल पक्षी के चार पैर होते थे, दो पैर आगे और दो पैर पीछे। और जो दो पैर आगे होते थे वो छोटे होते थे और जो दो पैर पीछे होते थे वो बहुत बड़े होते थे। और इनके जो पंजे होते थे बहुत ही विशाल और बहुत ही मजबूत होते थे। और दोस्तों, इनके पंख बहुत ही बड़े हुआ करते थे जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते। और दिखने में इतने खूंखार और इतने भयंकर और खतरनाक होते थे कि दोस्तों कोई भी इनको देख करके डर जाए। महाभारत काल में, जी हाँ दोस्तों, महाभारत काल में भी यह पक्षी था, जैसा कि मैंने बताया। दोस्तों, इस पक्षी में एक बहुत अच्छी बात थी कि दोस्तों इस पक्षी में ममता बहुत अच्छी थी अपने बच्चों के प्रति। यह पक्षी जो है दोस्तों आकाश में रहना बहुत पसंद करता था। यह धरती पर बहुत कम ही आता था, ना के बराबर, बिल्कुल भी यह धरती पर नहीं आता था। कहने का अर्थ है ना के बराबर ही यह धरती पर आता था, लेकिन यह पक्षी आकाश में ही उड़ता रहता था।
जी हाँ दोस्तों, और इसलिए इसको अनल पक्षी कहा जाता है और इसे वायु पक्षी भी कहा जाता है। यह पक्षी बहुत ही खतरनाक और तेज पक्षी था। दोस्तों, यह पक्षी हवा से ही अंडे देता था। जी हाँ दोस्तों, जहां पर केले का बाग होता था, जो केले का बाग बहुत ज्यादा जमीन के क्षेत्र में फैला हो, यानी कि कम से कम जो है एक से पांच बीघा या इससे ऊपर की जमीन पर जो है केले का बाग बगीचा हो, तो दोस्तों यह पक्षी जो होता था, तो दोस्तों आकाश से ही उड़ते हुए अपने जो मादा पक्षी होती थी, जो अनल मादा पक्षी होती थी, वह अंडे को अपने देती थी और जो ऊपर से जो उस मादा पक्षी का अंडा गिरता था, तो दोस्तों वह केले के पत्तों में, जी हाँ दोस्तों, जो केले का बाग था, केलों के जो पेड़ थे, उसमें से जो टकरा करके उसका जो वेग है, जो उसकी जो रफ्तार है, जो उसकी गति है, वो धीमी हो जाती थी और जो है अंडा आसानी से नीचे कम रफ्तार से केले के पेड़ों से टकरा करके कम रफ्तार से वो वो धरती पर आराम से गिर जाता था और अंडे को नुकसान भी नहीं होता था। लेकिन दोस्तों, जब यह पक्षी अंडा देता था, जो अनल मादा पक्षी अंडा है, जो अलल मादा पक्षी अंडा है, यह दोस्तों जब देता था, तब यह आकाश से आते आते दोस्तों जो टेम्परेचर होता है, तापमान की सहायता से यह अंडा पक जाता था और इसमें बच्चे पड़ जाते थे। और जब तक यह केले के केले के जो बगीचे थे, जो पेड़ थे, उनसे टकरा करके यह धीमी रफ्तार से नीचे धरती पर रख जाता था और फिर यह अंडा टूट जाता था और जो इसके अंदर जो बच्चा होता था अलल पक्षी का, वह जो है छोटे छोटे जीव जंतुओं को, पक्षियों को खा करके अपना गुजारा करता था। और यह पक्षी जो है ये सोचता है कि मैं कब बड़ा होकर के अपने माँ बाप से मिलूं और उनके बारे में जो है यह सोचता रहता है और जो है अपने माँ बाप से मिलने के लिए यह दोस्तों बहुत लंबा समय बिताता है और जो है प्रतीक्षा करता है कि कब यह बड़ा होगा और कब यह जो है आसमान में उड़ेगा, अपने माँ बाप से मिल पाएगा। और यही स्थिति इसके माँ बाप की भी होती है, इस पक्षी के माँ बाप की भी होती है कि कब मेरा बच्चा आएगा, कब वो बड़ा हो जाएगा और कब उड़ करके हमसे मिलेगा। तो दोस्तों, यह जो अलल पक्षी होता है बहुत ही खतरनाक पक्षी है। दोस्तों, इसके बारे में यहाँ तक कहा गया है कि दोस्तों कहीं पर भी अगर हाथी का झुंड होता था, तब दोस्तों यह पक्षी जो है झुंड में हमला करते थे और अपने पैरों की सहायता से जो है पांच हाथियों को दबोच लेते थे और लेकर के जाते थे। और दोस्तों फिर इनका परिवार और ये लोग सारे पक्षी मिलकर के हाथी का मांस खाते थे। दोस्तों आप अंदाजा लगा सकते हैं, जो पक्षी पांच हाथियों को उठा सकता है, कितना विशाल होगा, कितना ताकत, कितना ताकतवर और कितना खूंखार होगा, अपने आप में सोचने वाली बात है। दोस्तों, आपको शायद पता नहीं होगा कि भारतवर्ष में ऐसी अनेकों प्रकार की, भारत ही नहीं अपितु विश्व के कोने-कोने में ऐसी दुर्लभ पक्षियों की प्रजातियां थीं जो कि दोस्तों आज लुप्त हो चुकी हैं पूरी तरह से। और कुछ प्रजातियां ऐसी भी हैं, अगर वो भी लुप्त हो गई तो उन्हें हम भविष्य में नहीं देख पाएंगे। इसका मूल कारण क्या है, कभी कभी किसी ने सोचा है मित्रों? नहीं सोचा। इसका मूल कारण है हमारे कटते जंगल और नदियों का, समुद्र का दूषित होता पानी और दूषित होता वायुमंडल और दूषित होता क्या हमारा आकाशमंडल। दोस्तों क्या होता है, आपने देखा होगा कि आपने देखा होगा बहुत सारी फैक्ट्रियां हैं, बहुत सारे कारखाने हैं, कई कंपनियां हैं जो अपना जो है उत्पाद बनाती हैं, अपना सामान बनाती हैं, केमिकल वाला चीज़ें बनाती हैं। तो दोस्तों जितना केमिकल वाला जहरीला पानी होता है उसको जो है नदियों में नदियों में मिला दिया जाता है। और जो गंदे गंदे नाले होते हैं जिसमें लोग हगते मूतते हैं और उसमें लैटरिन पेशाब वगैरह अपना फेंकते हैं, उसी गंदे नाले को नदियों में समुद्रों में जोड़ देते हैं। तो दोस्तों इससे क्या होगा, पानी दूषित होगा, पानी जहरीला होगा और जो बेचारे पशु पक्षी हैं, जो दूसरे जीव जंतु हैं, जब इस जल को पिएंगे तो वो लोग बीमार होंगे और बीमार होंगे तो उनकी मृत्यु हो जाएगी। अगर मृत्यु हो जाएगी तो उनकी प्रजातियां ही धरती से समाप्त हो जाएंगी। तो यही कारण है। और तो और दोस्तों आजकल अनाजों में बहुत ज़्यादा मिलावट हो, हो रही है। जी हाँ दोस्तों, बड़े पैमाने पर, जी हाँ दोस्तों चिंता का विषय है, बड़े पैमाने पर लोग आजकल खेतों में जहरीले केमिकल वाले खादों का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिससे कि अनाज तो अच्छा पैदा हो जाता है लेकिन उसमें वो ताकत नहीं रहती है जो देसी अनाज में ताकत होती है। जो अनाज आराम से कुदरती तौर पर उगता है दोस्तों उसकी बात ही अलग होती है। लेकिन जिस अनाज को खाद की सहायता से, जहरीले खाद की सहायता से और खतरनाक जहरीले केमिकल से उगाया जाए, वह अनाज दोस्तों मनुष्य के लिए अपितु पूरे जीव जंतुओं के लिए भी बहुत हानिकारक होता है। तो इसलिए दोस्तों हमें इन चीज़ों से बचना चाहिए। और तो और दोस्तों हमें बस का, कार का, गाड़ियों का जो है मित्रों हमें इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे क्या निकलता है, कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि गंदी हवा निकलती है, दूषित हवा निकलती है, जो हमारे ऑक्सीजन को, जो अच्छी हवा को बर्बाद कर देती है और तहस नहस कर देती है, जिससे भयंकर रोग होते हैं जो कभी ठीक नहीं होते हैं। और इससे कई तरह के रोग होते हैं दोस्तों, आपको पता ही होगा, जैसे कैंसर हो गया, टीबी हो गया और स्किन के रोग हो गए यानी चमड़ी के रोग हो गए, दांत खाज, खुजली, आंखों में पानी आना, बाल झड़ना, बहुत सारे ऐसे अनेकों रोग हैं जो दोस्तों इसी कारण होते हैं, क्योंकि प्रकृति एक ऐसी, जी हाँ दोस्तों, प्राकृतिक एक ऐसी तत्व है जो भी इसके साथ खिलवाड़ करेगा, जो भी इसको छेड़ेगा, उसका नाश होना तय है। तो दोस्तों इसलिए दोस्तों हमें जो विलक्षण प्रजाति है, जो दुर्लभ प्रजाति है, उसको बचाना चाहिए। दोस्तों हमने सदैव जो है प्रकृति की रक्षा की बात की है और अपने इस प्रकृति को बचाने के लिए जागरूक भी करते हैं और साथ में आपको ज्ञान भी देते हैं। तो दोस्तों आप सभी से अनुरोध है कि अगर आप कहीं भी किसी भी क्षेत्र में रहते हो तो वहाँ के पशु पक्षियों की रक्षा कीजिए, ठीक है। अगर आप पालते भी हैं तो दोस्तों तब भी उसकी रक्षा करिए और सही से पालिए। अगर पाल सकते हैं तो ही पालिए, नहीं तो मत पालिए। और तो और दोस्तों ऐसी ही रहस्यमय जानकारियाँ पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी दबा लीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा, क्योंकि दोस्तों हम अपने चैनल के माध्यम से इसी तरह की रहस्यमय जानकारी लाते रहते हैं। तो दोस्तों प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं। दोस्तों क्या होता है कि जब आप हमसे जुड़ जाते हैं तो दोस्तों जब भी हम कोई भविष्य में नई जानकारी लाते हैं उसका संकेत आपको प्राप्त हो जाता है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।